ये है Narzo N61 दो वेरिएंट में लॉन्च हुआ है ये smartphone four GB sixty four GB variant जिसकी unboxing हम ऑलरेडी कर चुके हैं। आज है हमारे पास six GB one twenty eight GB variant जिसकी आज हम करेंगे unboxing. नजर डालेंगे basic features, look design, camera पर, जानेंगे इसके स्पेसिफिकेशन और देखेंगे कैसा रहता है ये smartphone आपके लिए। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता देते हैं कि ये एक 4G smartphone है। ब्लू कलर के बॉक्स में आता है, व्हाइट फॉन्ट में सारी डिटेल्स को मेंशन किया हुआ है। मोबाइल का design आपको बॉक्स पर कहीं नजर नहीं आएगा। बैक साइड में कुछ हाईलाइट फीचर्स जिन्हें मैं वीडियो में आपको आगे बताऊंगा, तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस आपके लिए मैं यहाँ पर रेगुलर लाता रहता हूं। तो जैसी बॉक्स ओपन होता है, सबसे ऊपर एक मिनी बॉक्स जिस पर एक बारकोड है, इसे आप स्कैन करोगे तो नार्जो क्लब को ज्वाइन कर लोगे। सिक्स मंथ की वारंटी एक्सटेंड हो जाएगी दोस्तों। इसके बाद अंदर आपको कुछ documents, quick start guide, user manual, phone को सेफ्टी देने के लिए फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का काफी सॉफ्ट टीपीयू केस। इसके बाद smartphone जिसे फिलहाल रखेंगे साइड में, और अंदर देखें तो चार्जर अडेप्टर मिलता है, व्हाइट कलर का, काफी बड़े साइज का है, लेकिन ये ओनली टेन वोल्ट का है। फाइव वोल्ट टू एम्पियर की आउटपुट रेटिंग इस चार्जर से फोन को मिलेगी। USB cable type A to type C मिल जाती है दोस्तों। लेंथ और क्वालिटी केबल की बढ़िया मिल जाती है। और ये है smartphone जिसका फ्रंट लुक कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। ड्रॉप नॉच डिस्प्ले के साथ आता है ये, जिस पर एक प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड लगा हुआ है। इन एंड फील हाथ में बड़ा फील हो रहा है दोस्तों, साइज काफी बड़ा रखा गया है कंपनी के द्वारा। बैक साइड का लुक देखिए, प्लास्टिक पॉलीकार्बोनेट बॉडी, बिल्कुल फ्लैट बैक पैनल दिया गया है, जहां पर आपको थोड़ा बहुत डिजाइनिंग नजर आ रही होगी। लाइट के रिफ्लेक्शन में आप देख सकते हैं। नीचे रियलमी की ब्रांडिंग की गई है, क्योंकि रियलमी का ही सब ब्रांड है दोस्तों। और ऊपर जो कैमरा मॉड्यूल है, इसका फ्रेम काफी चमचमाता हुआ, दो बराबर साइज के लेंस नजर आ रहे हैं, लेंस हल्के उठे हुए हैं। Main primary camera only 32 megapixel का दिया गया है। दूसरा एक सपोर्टर कैमरा दिया गया है with LED flash light. Front में जो ड्रॉप नॉच है, इसके अंदर ओनली 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। मोबाइल के चारों कॉर्नर राउंडेड, साइड फ्रेम बिल्कुल फ्लैट, जहां राइट साइड में मिलेगी पावर ऑन की, यहीं पर फिंगरप्रिंट सेंसर और वॉल्यूम रॉकर्स। ऊपर की साइड कुछ नहीं, लेफ्ट साइड में सिम ट्रे और बॉटम में 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और स्पीकर दिया गया है। मोबाइल को तो हमने ऑलरेडी बूट करके रखा हुआ है, इसकी ब्राइटनेस को किया हुआ है हंड्रेड परसेंट, फाइव हंड्रेड सिक्सटी निट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिलती है इस smartphone में। डिस्प्ले में कलर्स तो काफी बढ़िया है, ब्राइटनेस की थोड़ी कमी लगती है क्योंकि अगर आप आउटडोर यूज करते हो तो वहां थोड़ा प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। इसके अलावा एज और बेजल्स कॉर्नर ऊपर से है पतले, नीचे जाने तक चिन्ह काफी बड़ी हो जाती है दोस्तों। स्क्रॉल अप करते ही फोन में मौजूद सारे एप्लीकेशन आपको नजर आएंगे। फालतू के गेम्स भरे पड़े हैं और कुछ एक फ्री इंस्टॉल एप्लीकेशन, चाहो तो आप इन्हें अनइंस्टॉल कर सकते हैं दोस्तों। और अपने यूआई को बिल्कुल क्लीन रखिए ताकि आपका जो फोन है वो काफी स्मूथली रन करे दोस्तों। नहीं तो दोस्तों ये जो एप्लीकेशन होती हैं, ये जो गेम्स होते हैं, बैकग्राउंड में खुद रन करते हैं और नोटिफिकेशन भेज के आपको ही तंग करते हैं। टच स्मूथ और फास्ट लग रहा है, 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है ये smartphone, जिसमें आपको मिलेगी 6.74 इंच की H D plus IPS LCD जिसका aspect ratio twenty to nine screen resolution seven twenty into sixteen hundred pixel pixel density two sixty PPI की दी गई है। स्क्रीन टू बॉडी रेशो 90.3 परसेंट का मिल जाता है। 167.26 मिलीमीटर इसकी हाइट है 76.67 मिलीमीटर की विड्थ और 7.84 मिलीमीटर की थिकनेस। 187 ग्राम इसका वेट है और इसके अंदर 5000 थाउज़ेंड की बैटरी लगी हुई है। ये smartphone IP54 की रेटिंग के साथ आता है, यानी कि स्प्लैश प्रूफ है, प्लस डस्ट प्रूफ है। हल्के फुल्के पानी के छींटे जो है मोबाइल का कुछ नहीं बिगाड़ने वाले। इसमें आपको रियलमी का यूआई मिलता है दोस्तों, एंड्रॉइड 14 पे रन कर रहा है ये smartphone, जिसमें 15 का अपडेट भी आपको ज़रूर मिलेगा। बाकी तीन साल के सिक्योरिटी अपडेट देने का वादा किया है कंपनी ने। और प्रोसेसर इसमें 1.8 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर और चिपसेट यूनिसोक T612 का दिया गया है, जो बेस्ड है 12 एनएम के फैब्रिकेशन पर, और ग्राफिक मालिक G57 के मिलेंगे। रैम टाइप LPDDR4X और वन ट्वेंटी का स्टोरेज सिक्स जीबी रैम के साथ ये smartphone आपको मिल रहा है आठ हजार चार सौ निन्यानवे रुपए का। एक बार इसका कैमरा भी आपको चेक करके दिखा देते हैं। तो ये फ्रंट कैमरा डिफॉल्ट ऑन हो गया है अभी, तो एवरेज कैमरा कहूंगा दोस्तों, ज्यादा कोई खास क्लैरिटी तो नहीं है। अगर आप सेल्फी लेने के बहुत ज्यादा शौकीन हो तो आपको इसका फ्रंट कैमरा बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा दोस्तों। थोड़ा कलरफुल कैमरा होता तो हम यहाँ पर कहते हैं। बाकी पोर्ट्रेट मोड सपोर्ट कर लेता है। इसके अलावा मोर सेटिंग में timelapse pro, panorama, slow motion और क्यूआर कोड स्कैनर दिया गया। फ्रंट कैमरा से वीडियो शूट करते हो तो फुल एचडी में वीडियो शूट नहीं कर पाओगे दोस्तों। एचडी, एसडी और सीआईएफ में आप इससे वीडियो शूट कर पाओगे फ्रंट कैमरा से। जबकि यहाँ पर हम रियर कैमरा से अगर वीडियो शूट करते हैं तो यहाँ पर आपको रियर कैमरा में तो फुल एचडी का सपोर्ट मिल ही जाएगा। ये देखिए टेन एटी में, सेवन ट्वेंटी पी में और फोर एटी पी में आप इससे वीडियो शूट कर सकते हो, लेकिन थर्टी एफपीएस का ही सपोर्ट मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों इसका रियर कैमरा भी चेक कर लीजिए, तो फ्रंट कैमरा से बढ़िया आपको रियर कैमरा ही मिलता है। रियर कैमरा तो काफी कलरफुल है, प्राइस के हिसाब से तो ठीक ठाक कैमरा दिया गया दोस्तों। पोर्ट्रेट मोड में देखते हैं तो बैकग्राउंड को ज्यादा ब्लर तो नहीं कर रहा, फिर भी कोशिश तो कर रहा है ब्लर करने की। इसके अलावा बत्तीस मेगापिक्सल के कैमरा को अलग से आप इनेबल कर सकते हैं, लेकिन उस टाइम जो है जूम वर्क नहीं करेगा। ये यहाँ पर देख सकते हैं, जब आप नॉर्मल मोड में आओगे तब आप इससे टेन एक्स तक जूम कर सकते हैं। ओवरऑल देखा जाए तो smartphone तो ठीक ठाक है, design बढ़िया है, कैमरा क्वालिटी भी बढ़िया मिल जाती है, डिस्प्ले क्लैरिटी भी बढ़िया मिल जाती है, लेकिन प्राइस जो है बिल्कुल भी बढ़िया नहीं है दोस्तों। यहाँ पर मैं कोई पेड रिव्यू तो करता नहीं हूँ दोस्तों, जो मुझे कंपनी ने यहाँ पर लाके दिया हो smartphone और करो इसकी तारीफ तारीफ पे तारीफ, ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। यहाँ पर अगर आप नार्जो का ही smartphone लेना की सोच रहे हो दोस्तों तो नार्जो एन सिक्सटी थ्री को ले लीजिए, ले लीजिए दोस्तों। उसमें आपको स्टोरेज भी तगड़ा मिल जाएगा। साढ़े आठ हजार रुपए की रेंज में आपको मिलेगा क्या, एट मेगापिक्सल का front camera, rear camera fifty megapixel का, ऊपर से पैंतालीस वोट का सुपर वोक चार्जर अडेप्टर, चार्जिंग की झंझट ही नहीं। ये जो चार्जर है दस वोट का दो दो तीन तीन घंटे लगा लेगा इसको फुल चार्ज करने में। तो आजकल किसके पास है इतना टाइम दोस्तों।
बाकी तो अपनी अपनी पसंद होती है, वो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कैसा लगा आपको ये smartphone इस बजट रेंज के अंदर, क्या आप इसे परचेज करना चाहोगे?